Hello friends, welcome back to my channel Neeta Vikram. मैं हूं आपकी दोस्त नीता और आज आपके लिए बहुत ही रोचक विषय लेके आई हूं कि navratri me kya khaye जिससे कि आप Weight Loss या वज़न कम कर पाएँ। Navratri diet plan for weight loss, ये बहुत ही रोचक विषय है दोस्तों। इस वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आपको याद दिला दूं, आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब करने के लिए ये लाल रंग के बटन को ज़रूर दबाइएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिए और कमेंट करके मुझे भी ज़रूर बताइए। इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स सबके साथ ज़रूर शेयर करें दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले आपको मैं बता दूं कि वीडियो के आखिर में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप देने वाली हूं, जिससे कि आप इन नौ दिनों में उपवास करके अपना वज़न पाँच किलो तक कम कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों आपको पता है कि आपको नवरात्रि के नौ दिनों में उपवास क्यों रखना चाहिए? I am sure बहुत सारे लोगों को ये बात पता नहीं होती कि नवरात्रि में हमें उपवास क्यों रखना चाहिए। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। जब नवरात्रि शुरू होती है तो जैसे अभी गर्मी का मौसम शुरू हो रहा है तो चैत्र नवरात्रि आई है, जब सर्दी का मौसम शुरू होगा तो शरद नवरात्रि आएंगी। इसके अलावा भी दो गुप्त नवरात्रि होती हैं, वो भी मौसम परिवर्तन के समय पे आती हैं। तो अब आप मेरा अभिप्राय समझ ही गए होंगे। नवरात्रि एक बहुत ही महत्वपूर्ण उत्सव है, इसका बहुत ज़्यादा महत्व होता है क्योंकि ये मौसम परिवर्तन के साथ आता है। इस समय पे अगर हमारे पूर्वजों ने हमें उपवास रखने के लिए कहा है तो उसके लिए एक बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि इस समय पे हमारे आसपास की मौसम की परिस्थिति बदलती रहती है और हमारे शरीर को उन सब परिस्थितियों से बदलने के लिए काफ़ी ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो इस समय पे जब आप उपवास रखते हैं तो आपके शरीर की ज़्यादा से ज़्यादा ऊर्जा आपके शरीर की प्रतिरोधात्मक क्षमता को ठीक करने या इम्यून सिस्टम को मजबूत करने में जाती है और आप बिल्कुल भी बीमार नहीं पड़ते हैं। जो लोग उपवास रखते हैं वो और लोगों के कंपैरिजन में ज़्यादा चुस्ती फुर्ती के साथ काम कर सकते हैं और वो बीमार भी बिल्कुल नहीं पड़ते हैं। तो ये उपवास रखना आपके शरीर और स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि आप नवरात्रि के नौ दिनों में उपवास रखें। अब आप उपवास रख के क्या खाना चाहते हैं या आपको किस तरह का खाना खाना चाहिए जिससे कि आपका वज़न कम हो, चलिए हम इस बारे में बात कर लेते हैं। कई लोग इन दिनों में नमक नहीं खाते हैं तो आप बिना नमक का खाना खा सकते हैं, पर जैसा कि आप देख रहे हैं या मैंने नमक आपको दिखाया है, ये एक सेंधा नमक है, बाज़ार में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। आप सेंधा नमक ला के इससे खाना बना सकते हैं और साथ ही साथ आप काली मिर्च का उपयोग कर सकते हैं। काली मिर्च भी हमारे शरीर को बहुत ठंडक देती है और उपवास में मिर्ची के, लाल मिर्ची की जगह लोग बाग काली मिर्च खाना पसंद करते हैं। इसके साथ साथ आप चाहें तो हरी मिर्च का उपयोग कर सकते हैं और कई कई लोग लाल मिर्च का भी उपयोग करते हैं। तो अगर आपके घर में जो भी उपवास का खाना बनाने की परंपरा है उसके अनुरूप खाना बना सकते हैं आप। इसके अलावा चाहें तो ड्राई फ्रूट खा सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स में काजू, बादाम, पिस्ते, ये सब चीज़ें आप लाके आप इनसे काफ़ी सारी चीज़ें बना सकते हैं, या तो आप इन्हें इसी तरह रोस्ट करके भी खा सकते हैं। इसके लिए मैं बहुत जल्दी एक रेसिपी बनाने वाली हूँ, तो आप मेरे चैनल पे जाके व्रत की रेसिपीज़ में ये सब रेसिपीज़ देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने गाजर का हलवा, दूध से बनी हुई कोई मिठाई, आप इसे खा सकते हैं।
काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप व्रत उपवास के दिनों में खा सकते हैं, जैसे कि आप काजू का कतली खा सकते हैं, काजू की मिठाई खा सकते हैं, बादाम का हलवा बना के खा सकते हैं। इसके अलावा सब्जियों की बात करें, यहाँ पे आलू आलू की सब्ज़ी आप खा सकते हैं। अरबी इस मौसम में आराम से मिल जाती है, यह भी लोग बाग उपवास के दिनों में खा सकते हैं। तो आप यहाँ पे आलू की सब्ज़ी में थोड़ी मूँगफली डाल के, कुछ चिप्स डाल के, ये फलहारी चिप्स हैं, इन्हें डाल के बना सकते हैं और ये आप आराम से खा सकते हैं। ये सब खाना दोस्तों पर आपको ज़्यादातर दिन के समय में दो बजे तक खा लेना है, जिससे कि आप अच्छे से इस खाने को डाइजेस्ट कर पाएँ और आपका जो Weight Loss है उपवास रखने के साथ साथ वो भी अच्छे से हो पाए। आप अरबी की सब्ज़ी, लौकी की सब्ज़ी, इस तरह की सब्ज़ियाँ उपवास के दिनों में खा सकते हैं। इसके अलावा एक बकवीट या कुट्टू का आटा मिलता है, आप उसकी रोटी, पराठे या फिर आप उसकी पूड़ी बना के खा सकते हैं, वो भी मैंने बनाई हुई हैं। कई लोग साबूदाना खाते हैं तो साबूदाने की आप खिचड़ी बना के खा सकते हैं। साबूदाने के मार्केट में फलहारी पापड़ मिलते हैं, आप वो ला सकते हैं। उसके अलावा साबूदाने के बड़े बना सकते हैं। साबूदाने के अंदर आप आलू डाल सकते हैं, मूंगफली डाल सकते हैं। ये एक पूरा कंप्लीट मील होता है। मैंने कई सारी जगह देखा है लोग बाग व्रत की थाली बनाते हैं, उसका सारा खाना ना बना के अगर आप हर एक दिन में एक एक नई नई तरह की चीज़ खाएंगे तो आपका स्वाद भी बरकरार रहेगा, साथ ही साथ आपके शरीर को जितनी ऊर्जा की ज़रूरत है आप उतनी ही ऊर्जा एब्जॉर्ब करेंगे। ये सारा खाना अगर आप शुद्ध घी में बनाते हैं तो आप थोड़ा कम मात्रा में शुद्ध घी यूज़ करें, जिससे कि आपका वज़न ज़्यादा ना बढ़े। और आप खाने में टेस्ट के अनुसार हरी मिर्च डाल सकते हैं या फिर मूंगफली डाल सकते हैं, जिससे कि वो ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। इसके अलावा आप उपवास में समा का चावल खा सकते हैं, समा के चावल का पुलाव बना सकते हैं, समा के चावल का चीला बना सकते हैं, समा के चावल का डोसा बना सकते हैं। ये सब चीज़ें आप जो भी चावल से बनी हुई चीज़ें हैं आप इन्हें शाम के वक्त भी खा सकते हैं, क्योंकि समा का चावल बहुत हल्का होता है। और ये सारी रेसिपीज़ दोस्तों मैंने अपनी ऑलरेडी चैनल पर डाली हुई हैं, ये आप व्रत की रेसिपीज़ में जाके देख सकते हैं। आप समा के चावल की खीर बना सकते हैं, ये भी बहुत पौष्टिक होती है। साथ ही साथ आप बहुत सारे ऐसे आटे आते हैं जिनकी आप पूड़ी, पराठे या फिर रोटी बना सकते हैं, जैसे कि कुट्टू का आटा जिसे हम बकवीट भी कहते हैं, यह बहुत ज़्यादा पौष्टिक होता है। लोग बाग इसे बिना उपवास के भी आजकल खाना बहुत पसंद करते हैं। इसकी पूड़ी बनाना बहुत ही आसान है। इसकी भी रेसिपी दोस्तों मैंने अपने चैनल पे पहले से शेयर करी हुई है। ये बहुत ही कुरकुरी टेस्टी बनती है। इस आटे की पूड़ी बनाने में दोस्तों आपको 10 से 15 मिनट का समय लगता है और पूड़ी और आलू की सब्ज़ी आप झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा राजगिरा का आटा मिलता है, सिंघाड़े का आटा मिलता है, आप उसके भी पूड़ी या पराठे बना सकते हैं। सिंघाड़े के आटे का लोग हलवा खाना भी बहुत पसंद करते हैं। इस तरह से कई मीठे व्यंजन आप बना सकते हैं, जैसे गाजर का हलवा, सिंघाड़े के आटे का हलवा, आलू का हलवा।
आप बहुत सारी खीर बना सकते हैं, मखाने की खीर जिसमें बहुत पौष्टिक होती है। साथ ही साथ आप उपवास के दिनों में पनीर खा सकते हैं जो कि बहुत पौष्टिक होता है, हाई इन प्रोटीन होता है और आप ये सब खाना शुद्ध घी में बना के खा सकते हैं। शुद्ध घी आप थोड़ा कम मात्रा में यूज़ करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, जिससे कि आपके शरीर को अच्छे से एनर्जी मिलेगी और आप दिन भर का काम अच्छे से कर पाएँ। साथ ही साथ जब अगर आपको बहुत लंबे समय तक भूखा नहीं रहा जा रहा है तो आप बीच-बीच के समय में कुछ चिक्की जैसा खा सकते हैं, जिसमें कि आप मूंगफली की चिक्की खा सकते हैं या मूंगफली के लड्डू खा सकते हैं, राजगिरा की चिक्की आप घर में लाके उसे भी खा सकते हैं। ये सब चीज़ें खाने में बहुत ही हल्की होती हैं, साथ ही साथ बहुत आसानी से पच जाती हैं, यानी आपके पेट में ज़्यादा लंबे समय तक ये रहती हैं पर आपको इन्हें पचाने में ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। इस तरह का आहार जब आप लेते हैं तो आपके शरीर में भरपूर मात्रा में ऊर्जा बनी रहती है। आप चाहें तो अपने आहार में गुड़ को शामिल करिए, मूंगफली को शामिल करिए, ये बहुत ही ज़्यादा पोषण देता है और आपके शरीर को मजबूत करने में मदद करता है। इनसे इस तरह की व्रत की काफ़ी सारी रेसिपी दोस्तों मैंने अपने चैनल पर डाली हुई है। अगर आपको लिंक देखना है तो आप कमेंट बॉक्स का पहला कमेंट ज़रूर देखिएगा, मैं वहाँ पे सारे लिंक शेयर करूँगी। इन सभी रेसिपीज़ को दोस्तों आपको दिन के दो बजे तक बना के खा लेना है, जिससे कि आपके शरीर में फ़ैट ज़्यादा जमा ना हो। शाम के वक्त दोस्तों चाहें तो आप समा के चावल खा सकते हैं या बहुत ही कम खाना, वो भी छः बजे या सात बजे के आसपास आप खा लें। और उतना ही खाना खाने के बाद दोस्तों आप चाहें तो आधा कप दूध पी सकते हैं। दूध भी दोस्तों आप दिन में दो या तीन बार ले सकते हैं। इस तरह से जब आप थोड़ा-थोड़ा करके खाते हैं तो आपका शरीर ऑटोमेटिकली उसे जल्दी से डाइजेस्ट करता है और आपको भरपूर मात्रा में ऊर्जा काम करने के लिए देता है, ना कि वो फैट के रूप में स्टोर करता है। और दोस्तों इस वीडियो के एंड में आते आते मैं आपको सबसे इम्पॉर्टेंट टिप देने वाली हूँ, जो कि अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में इन नौ दिनों में दोस्तों पानी पिएँ, क्योंकि अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में पानी पियेंगे तो आपका एक तो पेट भरा रहेगा और दूसरी बात आपकी बॉडी हाइड्रेट रहेगी, आपको बहुत ही अच्छे से ये पानी बहुत अच्छे से ऊर्जा देता है और साथ ही साथ आपको दुबले होने में मदद करता है। तो अगर दोस्तों आपको ये सारी टिप्स एंड ट्रिक अच्छी लगी हों या आपको ये Weight Loss का जो डाइट प्रोग्राम है, नवरात्रि की डाइट का सारी चीज़ें रेसिपीज़ अगर आपको अच्छी लगी हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस डाइट प्लान को फॉलो करिए, अपना वज़न कम करिए, साथ ही साथ तंदुरुस्त रहिए। वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।